दोस्तों ही बात तो आपनों जानती हूँ कि बॉलीवूड के ठक्स ओप हिंदुस्तान यानि कि भीया लाको दिलों की जान भाई बॉलीवूड के मिस्टर परफेक्ट खान आमीर खान के फिल्म लाल सिंग चड़ा को बॉक्स ओफिस पर रिलीज विए चार दिन हो चुके हैं यानि भीया आज इस फिल्म का बॉक्स ओफिस पर पांचवा दिन है तो भीया इस फिल्म को चौते दिन बॉक्स ओफिस पर कैसा कलेक्शन मिला और क्या इस कलेक्शन के माधियम से ये फिल्म पहले हपते में 50 करोड का आखड़ा बॉक्स ओफिस पर पार कर पाईगी चलिए मैं आपको बताता हूँ इस छोड़े से रिपोर्ट के मादियम से हिलो फ्रेंट्स मैं हूँ नरेंद्र और मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूँ हमारे चैनल यानि की वाइरल न्यू जंक्सन में तो दोस जैसा मैंने आपको बताएं की आमिर खान की इन आने की लाल सिंऑ चड़ा को बाक्स अफिस पर रिलिज्वे चार दिन हो चुके हैं और भाई ऐस फिल्म को चार दिनों में जैसा कलेकशन मिला है बॉक्स ओफिस से उसको देखने के बाद इस फिल्म को लगर मैं यह बात आप लोगों से कहूं को भाई हो सकता है कि दूसरे अफ़ते में यह फिल्म कई सारे शहरों में नजर ही ना आए तो भाई यह कहना बिलकुल गलत नहीं होगा यानि जिस फिल्म को इतने सारे हॉलिडेज मिले हो नाइन करूर का और उसके बाद भाई या पहले विकेंड के आगड़ी दिन यानि की संडी को इस फिल्म को जो बॉक्स पर कलेक्शन मिला है वो आगड़ा है टैन करूर का या पहले विकेंड के बादें से यह फिल्म किये वोल 37 करूर 96 लैक रुपिस का ही बिजनस कर पाई है पूरे इंडिया से और भाई यह कलेक्शन वाकई में चौकाने वाला है क्योंकि बियाश को देखने के बाद अन्दर से यही बात निकलके आ रहे है कि शायो प्रॉर्म अगले हफ्टे तक पूरे ही नगिया में पछाई रहे या फिर कहें कि वियास फिल्म के शो disponरों के शो